4G SCHOOL के online तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। आठवीं जमात urdu बाल भारती, nazam नंबर 3 Huzne Akhtar। इस नज़म की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल 4G SCHOOL को सब्सक्राइब करें, बेल ICON को प्रेस करना ना भूलें। प्लेलिस्ट में से आप उसे देख सकते हैं या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने नज़म की लिंक भी दी हुई है, आप वहां से भी उसे देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम nazam नंबर 3 Huzne Akhtar के सवाल और जवाब हल करने में आपकी कुछ रहनुमाई करने वाले हैं, तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल देखें। nazam नंबर 3 Huzne Akhtar, इसके शायर हैं वाजिद अली शाह अख्तर। नज़म का बगौर मुताला करके दर्ज ज़ैल सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। जान पहचान की मदद से मसनवी के शायर का शब की खाका मुकम्मल कीजिए। मसनवी के शायर हैं, उनका असल नाम है वाजिद अली, मोहम्मद वाजिद अली और उनका तखल्लुस है अख्तर। दौरे हयात देखते हैं उनकी। पैदाइश 30 जुलाई सन 1822 और इंतकाल 29 सितंबर सन 1827। अदबी हैसियत से वो एक शायर और अदीब रहे हैं। उन्हें ड्रामा और रहस्य में दिलचस्पी रही है। एक जुमले में जवाब लिखिए। दास्तान रंज कौन सुना रहा है? जवाब वाजिद अली इब्न अमजद अली दास्तान रंज सुना रहा है। गवर्नर जनरल का क्या हुक्म आया? जवाब गवर्नर जनरल का हुक्म आया कि सल्तनत को फौरन एक बार यानी खाली कर दो। सल्तनत को खाली करने का हुक्म गवर्नर जनरल ने कब दिया? जवाब सल्तनत को खाली करने का हुक्म गवर्नर जनरल ने मीराजी के महीने यानी रबीउल आखिर की 27 तारीख को दिया। डलहौजी ने हुकूमत छीनने की क्या वजह बताई? डलहौजी ने हुकूमत छीनने की वजह रियाया की नाराज़गी बताई और ये कहा कि तुम्हारी रियासत बदनाम हो गई है। वाजिद अली शाह ने आखिर में क्या किया? वाजिद अली शाह ने आखिर में रियाया और आज़ा को बुलाकर उनसे कहा कि अगर किसी को मुझसे कोई रंज पेश हो तो कहो। सवाल नंबर 6 देखते हैं। डलहौजी ने सल्तनत को बर्खास्त करने की क्या वजह लिखी? जवाब डलहौजी ने सल्तनत को बर्खास्त करने की वजह यह लिखी कि वो रियाया की तबाही नहीं देख सकते। सवाल नंबर 7, शायर ने फ़ौज को किससे तशबीह दी है? जवाब शायर ने फ़ौज को दरिया की मौत से तशबीह दी है। सवाल नंबर 8, डलहौजी ने वाजिद अली शाह के लिए क्या रियायतें लिखी? जवाब डलहौजी ने वाजिद अली शाह को माहाना 1 लाख रुपए देने की रियायत दी और लिखा कि अब तुम फ़क़त नाम के बादशाह रहोगे। सवाल नंबर 9, ख़त पढ़ने के बाद नवाब वाजिद अली शाह के घर वालों पर क्या असर हुआ? जवाब ख़त पढ़ने के बाद नवाब वाजिद अली शाह के घर में कोहराम मच गया और दिन के दोपहर के वक्त अंधेरी रात का सा समा हो गया।
सवाल नंबर दस, नवाब साहब ने अजीज़ों से क्या कहा? जवाब, नवाब साहब ने अजीज़ों से कहा कि अगर किसी को मुझसे कोई रंज पहुंचा हो तो बताओ। अगला सवाल देखते हैं, मुख्तसर जवाब लिखिए। डलहौजी का ख़त पढ़कर वाजिद अली शाह क्यों मायूस हो गए? जवाब, डलहौजी ने ख़त में लिखा था कि रियाया बादशाह से नाराज़ है और उनकी रियासत का बुरा हाल है, इसलिए वो हुकूमत करने के अहल नहीं है। चूँकि ये सारी बातें गलत थीं, इसलिए वाजिद अली शाह मायूस हो गए। सवाल नंबर दो, नवाब वाजिद अली शाह डलहौजी के हुक्म की इताअत के लिए क्यों मजबूर थे? जवाब, रेजिडेंट ओट्रम अपने साथ फ़ौज लेकर आया था और उस वक्त वाजिद अली शाह अलील थे, इस वजह से नवाब वाजिद अली शाह डलहौजी के हुक्म की इताअत के लिए मजबूर हो गए। नज़म से अंग्रेज़ी अल्फाज तलाश करके लिखिए। लॉर्ड, गवर्नर, रेजिडेंट और जर्नील। नवाब वाजिद अली शाह की सल्तनत के ख़ात्मे का ख़त से मुतालिक रवा खाका मुकम्मल कीजिए। गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी का हुक्म हुआ तब सल्तनत को हुए दस बरस, सन था बारह सौ इकहत्तर, महीना मीरा जी का या रबीउल आखिर, तारीख थी सत्ताईस और दिन था पंचशंबा। यहाँ आपके इस सबक के सवाल जवाब मुकम्मल होते हैं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल 4G SCHOOL को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल ICON को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको अगले तमाम असबाक की वीडियोज़ हासिल हो सके और दीगर मज़ामीन की वीडियोज़ भी आप देख सकें।